Hello friends, welcome to eduhubonlineclasses। तो दोस्तों आज डिस्कस करूंगा कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का जो Patwari का रिजल्ट आया था उस पे जो कोर्ट में याचिका लगी हुई है, कोर्ट में जो उसकी हियरिंग चल रही है, 18 अप्रैल को उसकी हियरिंग थी, तो उसकी हियरिंग में क्या जो है, अ, सॉल्यूशन निकला आपका, किस तरीके से आगे का प्रोसेस किया जाएगा, सारी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स आप खुद सोचो कि यहाँ पे हाई कोर्ट क्या बच्चों के लिए काम कर रही है? ये बहुत बड़ा सवाल है। अगर आप लोगों ने, अ, जो है याचिका दायर की है तो आपकी सुनवाई ही नहीं हो रही है। कोर्ट में कल 18 अप्रैल को केवल 32 सेकंड की हियरिंग हुई और उस हियरिंग में आपके लिए क्या हुआ कि एक नेक्स्ट डेट आपको दे दी गई 5 मई 2022। अब आप 5 मई तक वेट करो। क्या ये बच्चों के फ्यूचर के साथ में आप खिलवाड़ नहीं कर रहे हो? आपके पास क्या टाइम नहीं है इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए? हर बार आप एक नेक्स्ट डेट दिए जा रहे हो, ऐसा करते हुए आपने पूरा अप्रैल निकाल लिया, अब आपने मई की डेट दे दी, तो इससे बच्चों का फ्यूचर बहुत इफेक्ट हो रहा है। मैं रिक्वेस्ट यही करूंगा कि जल्दी से जल्दी इस हियरिंग को सॉल्व करें और इसका एक जो है कंक्लूजन निकाल दे, जिससे बच्चे भी क्लियर हो और आगे का जो है कुछ भी जो भी करना है उन्हें एक स्टेप तो आगे बढ़े, एक आगे की चीज़ों पे तो चले। इस तरह से कंफ्यूजन क्रिएट करना सही नहीं है। Okay friend, bye bye.